Hi guys, I am Jyoti and welcome to my channel stitching game with Jyoti, जहां पर मैं आपके साथ कपड़ों की कटिंग एंड स्टिचिंग शेयर करती हूं। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप एक साड़ी से अनारकली लहंगा, जो कलीदार लहंगे होते हैं, वो कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक साड़ी ली हुई है। इस साड़ी पे पहले लेस लगी थी, लेस हमने रिमूव कर लिया है। उस लेस को हम बाद में लहंगे में यूज़ करेंगे। तो इसको हम सबसे पहले इस तरीके से फोल्ड कर देंगे, जो हमारी पूरी साड़ी होगी लेस वगैरह हटा देंगे। और यहाँ पे साड़ी पूरी प्रिंटेड है, तो इस तरीके से हमने इसे फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद हम इसमें कलियाँ काटेंगे। तो गाइस, कलियों के लिए मैंने एक, एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप कैसे कलियाँ काट सकते हैं, बट उसमें कुछ ज़्यादा क्लियर नहीं हो पा रहा था क्योंकि पेंसिल से मैंने ड्रॉ किया था तो कैमरे में आ नहीं रहा था। तो बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट भी किया था। तो गाइस, जैसे मैंने उसमें मेज़रमेंट बताए हैं, अगर आप उस मेज़रमेंट को लेके आप कलियां काटना चाहो तो आप आराम से काट सकते हो। जिस जैसे जैसे मैंने मेज़रमेंट बताए हैं आप वैसे वैसे स्टेप फॉलो करें तो आप आराम से कलियों को काट सकते हैं। तो उससे आपके जो लहंगा है ये जल्दी मतलब कट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इस कली को इस तरीके से हम पेस्ट कर लेंगे। पहली बार एक ही बार में फोल्ड करना है, क्योंकि इससे क्या होता है कि आपके कपड़े वेस्ट नहीं होते। जैसे अगर हम एक साथ कई सारे फोल्ड कर देंगे ना, तो वो थोड़े थोड़े, जैसे यहाँ पे थोड़ा कॉर्नर पे आप कपड़ा देख रहे होंगे, ये कपड़ा हर कली में वेस्ट होगा। तो अगर हम एक ही बार इसे फोल्ड करेंगे तो सिर्फ ये कपड़ा एक बार वेस्ट होगा, बार बार नहीं होगा। तो इससे क्या होगा कि हमारे लहंगे में बहुत ज़्यादा फ्लेयर आ जाएगा, मतलब साड़ी जितनी होगी वो पूरी साड़ी यूज़ हो जाएगी आपकी, और बहुत ज़्यादा फ्लेयर आ जाएगा और कपड़े बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होंगे आपके। तो आप अपनी साड़ियों में अगर आप खुद से लहंगा बनाती हैं या फिर अगर बनवाती हैं तो अलग बात है, अगर आप बनाती हैं तो आप पैनल को इस तरीके से रख के इसे पेस्ट करके इस तरीके से फिर कपड़ा कट करें। जॉर्जेट के कपड़ा है ये, ये थोड़ा सा फिसल रहा है, तो आप इस तरीके से इसे रख के कट करें। जैसे अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसे कट कर लिया है। तो आप ये जो कपड़ा आपको ऊपर दिख रहा है सिर्फ इतना ही कपड़ा वेस्ट होगा, बाकी आपकी पूरी साड़ी आपको यूज़ में आ जाएगी। तो अभी जो मैंने कली काटी वो दो कली कटी है, बट अब हम काटेंगे सिर्फ सिंगल सिंगल कलियां काटेंगे, क्योंकि हम ऐसे अगर फोल्ड कर करके काटेंगे तो कपड़े ज़्यादा वेस्ट होंगे। ऐसे में थोड़ी सी मेहनत लगेगी, थोड़ा टाइम लगेगा, बट हमारी साड़ी वेस्ट नहीं होगी, हमारा पूरा कपड़ा यूज़ हो जाएगा। तो अगर आप मतलब कि आपको टाइम नहीं है, आप जल्दी करना चाहते हैं, बोर हो जाते हैं, तो फिर आप फोल्ड करके काट सकते हैं। तो इससे आपकी थोड़ा कलियाँ भी कम कटेंगी और फ्लेयर भी ज़्यादा नहीं आएगा, तो इसलिए हम इसको ऐसे ही काटेंगे। तो उसके लिए हमें करना क्या होगा कि जैसे आप देख सकते हैं एक साइड में हमारा कपड़ा जो है वो कम होगा, एक साइड में ज़्यादा होगा, क्योंकि ये कलियाँ ऐसी होती हैं।
तो इसको हमें इस तरीके से रखना है। एक बार हम इस साइड में रख के इसको पेस्ट कर देंगे और इसे कट कर देंगे। तो इससे थोड़े थोड़े कपड़े जो थोड़ा बहुत इधर उधर निकलेगा सिर्फ वही वेस्ट होगा। तो एक बार हम इसे इस साइड में रख के कट करेंगे इस तरीके से, एंड दोबारा जब हम इसे कट करेंगे तो हम इसे दूसरी साइड में पेस्ट करेंगे, यानी कि जो कमर का हिस्सा होगा वो हम इस बार इस साइड में रखेंगे एंड जो नीचे का फ्लेयर होगा वो हम दूसरी साइड में रखेंगे जिधर साइड में हमें कपड़ा ज़्यादा मिल रहा है। तो इस तरीके से हमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट हमारी बहुत सारी कलियाँ इसमें निकल आएंगी इस तरीके से। तो यहाँ पे मैंने एक कली को इधर से कट कर लिया है, अभी आप देख सकते हैं। तो अभी यहाँ पे हमारी एक कली कट के निकल गई है। अब हमारे पास जिस साइड में कपड़ा ज़्यादा दिख रहा है, अब हम दूसरा जो पैटर्न रखेंगे हम वो इस साइड को रखेंगे, तो इससे हमारी बहुत सारी कलियाँ निकलेंगी। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने लगभग 20 कलियाँ निकाली हुई हैं। तो हमारी 10 कलियाँ आगे हो जाएंगी या 10 पीछे हो जाएंगी। तो हम सबसे पहले इन कलियों को आपस में सिल लेंगे। उसके लिए हमें क्या करना होगा कि हम कलियों को इस तरीके से रखेंगे और सारी कलियों पे इस तरीके से सिलाई लगा के इन्हें आपस में जोड़ देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सारी कलियाँ जोड़ के यहाँ पे इसे तैयार कर लिया है। अब हम इसमें अटैच करेंगे लेस जो हमने साड़ी से निकाली थी। तो उसके लिए हमें चाहिए होंगी कुछ पट्टियाँ, जितनी हमें लेस है हमारी उतनी हमें पट्टियाँ काटनी होंगी। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से उतनी पट्टियाँ निकाल लूँगी। पट्टियों को निकालने के बाद मैं इसे लहंगे में अटैच करूँगी। तो उसके लिए हमें उल्टे साइड में अटैच करना है। जो हमारा उल्टा साइड था उधर साइड से हम जैसे सीधे साइड है यहाँ पे नहीं, इस तरीके से हम इसे उल्टा कर लेंगे और इधर साइड से हम इसे सिलाई करेंगे जिससे कि इसका जो जोड़ है वो लेस के अंदर छुप जाए और बाहर से ये काफ़ी अच्छी फिनिश पे दिखे। तो इस तरीके से यहाँ पे हम इसको सिलाई लगा लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसकी सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद हम इस पर लेस अटैच करेंगे। तो लेस को हम इस तरीके से अटैच करेंगे, जो हमने सिलाई लगाई है उसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करके यहाँ पे लेस रख देंगे जिससे कि ये दिखे नहीं। तो और लेस को इस तरीके से हम फोल्ड करके इस पूरे मतलब लेस को इसमें अटैच कर देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसकी लेस लगा दी है, अंदर से ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। इससे क्या होता है काफ़ी अच्छी फिनिश आ जाती है और थोड़ा सा हैवीपन भी आ जाता है, तो काफ़ी अच्छा लगता है। लहंगे का फॉल जो है बहुत ही अच्छा आता है ऐसे करने से। तो आप इस तरीके से लेस को अटैच कर सकती हैं। लेस को अटैच करने के बाद अब हम इसमें अस्तर लगाएंगे। तो उसके अस्तर के लिए हम यहाँ पे लेने वाले हैं चार मीटर कपड़ा। अस्तर के लिए यहाँ पे मैंने लिया हुआ है चार मीटर शांटून का कपड़ा। ये अस्तर के लिए काफ़ी अच्छा होता है, थोड़ा सा शाइनिंग फैब्रिक होता है तो काफ़ी अच्छा लगता है अंदर से। अगर थोड़ा लाइट फैब्रिक जो होता है उसमें इस तरीके से हम अस्तर लगा सकते हैं। तो इसको हम चार फोल्ड में फोल्ड करेंगे क्योंकि हमने पूरा चार मीटर लिया है, तो इसलिए हम इसे चार फोल्ड में फोल्ड करके इसे अम्ब्रेला स्टाइल में कट करेंगे।
तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसकी जो लेंथ है वो नाप लेंगे। तो हमें टोटल लेंथ ले लेनी है क्योंकि वैसे कट जाता है तो थोड़ा छोटा ही आता है, तो हमें पूरी लेंथ ले लेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है हम थर्टी एट पे निशान लगाएंगे। तो इस तरीके से हमें इसको जो हमारा मेजरिंग टेप होता है इसे एक कोने में रखना है, वहाँ से बिल्कुल नहीं खिसकाना है। और इस तरीके से हमें थर्टी एट मतलब हम जितना भी नाप ले रहे हो, आप थर्टी एट, फोर्टी, थर्टी जितना भी ले रहे हो वो एक ही नाप लेके आप पूरा इस तरीके से राउंड राउंड करते हुए आना है और पूरे में निशान को लगा देना है। यहाँ पर मैं निशान पेंसिल से लगा रही हूँ तो थोड़ा सा दिख नहीं रहा है। अगली बार मैं कोशिश करूँगी कि मैं यहाँ पे चौक वगैरह का यूज़ कर लूँ, जिससे कि इसका जो निशान है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आपको दिखे। अब हम लेने वाले हैं वेस्ट का नाप। तो हमारी जो वेस्ट का नाप है वो थर्टी टू है, तो हम उसका जो लेंगे वो हम लेंगे उसका फोर्थ, यानी कि हम यहाँ पे लेने वाले हैं आठ इंच। तो आठ इंच पे आप इस तरीके से निशान लगा लीजिए। आप यहाँ पे ना एक इंच थोड़ा कम ही लीजिए क्योंकि कटने के बाद ये थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। तो यहाँ पे जैसे आठ इंच आया था तो हम यहाँ पे सात इंच पे निशान लगा देंगे इस तरीके से। तो हमें इस तरीके से गोलाई में निशान लगाना है, उसके बाद हम इसे कट कर देंगे। तो अभी यहाँ पे मैंने इसकी वेस्ट को कट कर दिया है। वेस्ट को कट करने के बाद हम इसके पूरे स्कर्ट पार्ट को भी कट कर लेंगे, जो नीचे का पार्ट था उसे भी हम इस तरीके से जहाँ पे हमने मार्किंग की थी गुलाई में, हम उसे पूरा इस तरीके से कट करके निकाल देंगे। तो ये हमारे पास एक स्कर्ट जैसा आ जाएगा लुक इसका। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको कट करके निकाल दिया है। तो इसका जो लुक है वो कुछ इस तरीके का आ रहा है। अब हम इसको क्या करेंगे, अब हम इसको लहंगे पे पेस्ट करेंगे, यानी कि उस पर हम इसकी सिलाई लगाएंगे। तो उसके लिए हमारा जो स्कर्ट का पार्ट था वो हम उसको ऐसे रखेंगे इस पर एंड यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे और इन दोनों को आपस में जॉइंट कर देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसकी सिलाई लगा ली है। तो सिलाई लगाने के बाद अब हम इसकी साइड में जो यहाँ पे सिलाई लगाएंगे, यहाँ पे हमें सिर्फ हाफ इंच छोड़ के बाकी हम पूरा इसको सिल देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसकी सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें बेल्ट अटैच करेंगे। तो बेल्ट के लिए हमने यहाँ पे सेम कपड़ा लिया हुआ है। तो इसको हम अंदर की तरफ, जैसे हमने लेस लगाने के लिए अंदर से कपड़े जोड़े थे, वैसे ही हम इस बेल्ट को भी अंदर से जोड़ेंगे। जहाँ पे हमारा हमने साइड में सिलाई लगाई थी वहाँ पे हमने हाफ इंच छोड़ा था, वहाँ से सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो हमें अंदर की तरफ से ही सिलना है, इस बात का ध्यान रखें, जिससे कि बाहर की जो फिनिशिंग है वो काफ़ी अच्छी दिखेगी। उसके बाद हमें इस तरीके से फोल्ड करके सिल लेना है। तो सबसे पहले मैं आपको इसको ज्वाइन करके दिखाती हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसके बेल्ट को अटैच कर दिया है। अब हम इसे फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं थोड़ा सा कपड़ा फोल्ड हुआ है, उसी पे हम सिलाई लगाएंगे। तो इसे हम बाहर की तरफ लगाएंगे, जिससे बाहर की जो फिनिशिंग है वो काफ़ी अच्छी दिखेगी। एंड यहाँ पे एक चीज़ और है कि ये जो बेल्ट का कपड़ा है ये बहुत हल्का है, तो अगर हम इसमें कुछ भी डालेंगे तो बाहर से दिखेगा और बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो उसके लिए हमें यहाँ पे क्या करना है कि अगर हम अस्तर का कपड़ा यहाँ पे लगाते तो वो थोड़ा सा बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था मुझे, तो इसलिए मैंने सेम कपड़ा लगाया है। एंड इसके ऊपर मैं यहाँ पे लेस लगा दूंगी ये वाली।
तो क्या होगा कि इससे कि ये दिखेगा भी नहीं और एक अच्छा सा लुक भी आ जाएगा। तो सबसे पहले मैं इसको फोल्ड करके आपको दिखाती हूँ, फिर मैं आपको बताऊँगी कि आप लेस कैसे लगा सकते हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने इसकी सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद मैं इस पर लगाऊँगी लेस। तो लेस लगाने के लिए मैंने यहाँ पे ये लेस यूज़ करी है, बट आप देख सकते हैं ये लेस थोड़ी सी छोटी है और जो बेल्ट है वो थोड़ा सा चौड़ा है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लेस का जो नीचे वाला पार्ट है हम उसको भी अलग से ज्वाइंट कर लेंगे, तो इससे लेस भी चौड़ी हो जाएगी और इस बेल्ट में पूरी आ जाएगी। तो पहले मैं इसको लगा के मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका जो लुक है वो कैसा आ रहा है।
सो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने इसके बेल्ट को अटैच कर लिया है एंड इस पर लेस भी लगा दी है, तो इसकी फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी आ रही है। तो अगर आप इसका ट्राई ऑन देखना चाहते हैं तो आप मेरे मेन चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाके वहाँ पे चेक कर सकते हैं। वहाँ पे मैं बहुत जल्द इसका ट्राई ऑन आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। एंड अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा एंड मेक श्योर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएँ। तो मैं मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।